प्री दर्सको मम्ता किचेन रिस्पी में आपका बहुत बहुत स्वागत है आज हम परवल आलुक सब्जी बनाने जा रहे हैं इसे कहीं कहीं पटल भी बोलते हैं पटल को इंगलीज में पॉइंट गोर्ड बोलते हैं इस तरीके हम इसको काट लेंगे इसका हलका छिलका निकाल दिये हैं इस तरीके हम चार तुकड़ों में काल लेंगे आप किसी भी आकार में काट सकते हैं इस तरीके छोटे छोटे काल लेंगे इस तरीके आप मोटा भी छिलका निकाल सकते हैं मगर हम मोटा छिलका नहीं निकालें इसको हलके से पतला निकाले हैं अगर आपको बीज नहीं पसंद तो बीज निकाल सकते हैं इस तरीके बीज नहीं निकालेंगे हम इसका बीज बहुत ही स्वादिश्ट होता है तीन सु ग्राम पलवार हमारा कट के तयार हो चुका है तीन सु ग्राम आलू भी हमने उबाल लिया है, छोटे छोटे आलू, इस तरीके छील नीगे हैं, छील का निकाल दिये हैं, आलू का ये मसालक तैयारी करते हैं, मसालों में हमने ये तेज पत्तर रख लिया, लाल मिर्च, एक चम्मच, छोटा चम्मच, आधा चम्मच सब्जी मसाला, एक बड़ा चम्मच हल्दी पाउडर, एक आधा चम्मच कास्मीरी पाउडर, ये तीखी नहीं होती, कलर के लिए इसको डाला जाता है, एक चम्मच गरम मसाला, और एक चम्मच धनिया पाउडर हमने भीगो के रख दिया था, इसमें और पानी डालेंगे थोड़ा, इन मसालों को हम इसमें डाल देंगे, इस अभी मसाले पाउडर को हम भीगो के डाल देंगे, इस तरीके, दो मिनर तक रख देंगे इसको, यह हमारा टमाटर है, दो टमाटर हमने बारी गाट लिया है, यह दो मीडियम साइट प्याज है, इसमें हरी मीर्च, लासुन, अदरक भी मिला के बारी गाट लिये हैं, यह हमारी सबजी की समागरी तैयार हो चुकी है यह आगे की तैयारी करते है आलो को इस तरीके हम छेद लेंगे ताकि मसाला अच्छे से अंदर तक भर जाए और फ्राई करने में भी यह असानी से अंदर तक तेल सीज़ जाए बहुत अच्छी आती है इस तरीके हम इसको कड़ा ही हमारी गर्म हो चुकी इसमें तेल डाल दिए तेल भी हमारा गर्म हो चुका अब इसमें आलू डालेंगे छेदा हुआ आलू को डाल देंगे यह सारे आलू हमने डाल दिया इसको फ्राई करना है आलू को हम ब्राउन करेंगे इसको मीडियम फ्लेम में हमको ब्राउन करना है यह देखिए हमारा आलो ब्राउन हो चुका है अब इसको निकाल लेंगे कडाही में और तेल डालेंगे एक चमत जीरा डालेंगे तेज पत्तर डालेंगे कटिवी प्याज लासुना दर्ख डाल देंगे इसको हमने बारी काट लिया था इसको दो तीन मिनट तक भूनेंगे इसको हमको हलकी ब्राउन करना है इस तरीके हम चला चला के इसको भूनेंगे गैस तेज हमको कर देना है हलकी ब्राउन हो चुकी है अब इसमें कटे हुए परवर डालेंगे परवर भी दो तीन मिनट तक भूनेंगे इसको मिक्स करेंगे इस तरीके परवर हमारा अच्छी तरीके से भून चुका है यह देखिए अब इसमें मसाले डालेंगे हमने जो मसाले भीगो के रखा था इसको भी भूनना है इसको धीमी आज में भूनना है हमको मसाला हमारा तेल छोड़ने लगा मसाला हमारा पक चुका अब इसमें टमाटर डालेंगे टमाटर को भी हमने बारीक काट लिया था इसको भी मिक्स करेंगे अब इसमें नमक स्वादन स्वाद डालेंगे इसको भी चलाएंगे फ्राई किया हुआ आलू डाल देंगे इसमें इसको भी मिक्स करेंगे इस तरीके हमको चलाना है दो मिनट तक इसको भूनना है इसी तरीके पांच मिनट के लिए धक्के रख देंगे इसको पांच मिनट बार धक्कन हटाएंगे ये सबजी हमारी बन के तयार हो चुकी है टमाटर भी पक चुका है इसको आप ऐसे भी सारो कर सकते हैं मगर हम इसको ग्रेवी टाइब में बनाएंगे एक ग्लास पानी डाल देंगे इसमें इसको दस मिनट के लिए तेज आच करके रख देंगे धक्कन से ढख देंगे सबजी हमारी बन के तयार हो चुकी है हमारी सबजी में से बहुत अच्छी खुस्बू आ रही है एक दो आलू मसल देंगे इस तरीके से ताकि हमारी अच्छी ग्रेवी बन सके अब इसको दो मिनट के लिए ढख देंगे गैस बन कर देंगे दो मिनट बार ढखकन हटाएंगे सबजी हमारी बन के तयार हो चुकी है आप इसे धन्या पत्ती से गार्निस कर सकते है इसे हम चावल रोटी के साथ सर्व करेंगे आप इसे पूरी पराठा के साथ भी सर्व कर सकते है सबजी हमारी बहुत अच्छी खुस्बू आ रही है आप इसे घर में जरूर बनाईए अगर मेरी वीडियो आपको पसंद आई तो लाइक कीजिए सेयर कीजिए और मेरी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बिल आइकन को दबाना ना भूलिए ताकि अगली वीडियो आप तक आसानुस सी पहुंच सके अगर आपको कोई सुझाव हो तो कमेंट बॉक्स में बताईए धन्यवाद